आज हम करने वाले हैं multiplication of decimal number by ten hundreds and thousands. अब जैसे ये नंबर है 1.18 point one eight into ten, इसको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमने वो ये जो ट्रेडिशनली हम जैसे पहले मल्टीप्लाई करते थे, फिर आंसर निकालते थे, फिर डॉट्स लगाते थे, वैसे नहीं अब ये करना टेन हंड्रेड एंड थाउजेंड के केस में। इसमें हम फास्ट आंसर निकालेंगे। वो कैसे निकलेगा कि भी मल्टीप्लाई हमें देखना पड़ेगा किसके साथ हो रहा है। अब जैसे इस केस में टेन के साथ हो रहा है तो वन के साथ कितने जीरो लग रहे हैं? एक जीरो। तो इस केस में जो डॉट है उतने कदम राइट साइड मूव करेगा जितने जीरो यहाँ पे होंगे। जैसे टेन है तो वो एक जीरो है तो फिर वो एक डिजिट मूव करेगा। तो अब डॉट कहाँ पे लगेगा? एट से पहले लगेगा। तो वन पॉइंट वन हो जाएगा इलेवन पॉइंट एट। तो ये बस आपको सीखना है। उसी तरह से अगर मान लीजिए आपको नंबर दिया गया है 19.32 point three two into hundred, अब इस केस में जो मल्टीप्लिकेशन हो रही है हंड्रेड के साथ हो रही है, तो वन के आगे कितने जीरो लगे हैं? दो। तो अब डॉट जो है दो कदम मूव करेगा, तो ये एक और दो, इसके बाद जाके ये डॉट लगेगा, तो ये क्या बन जाएगा? वन नाइन थ्री टू। अब ये होता क्यों है, अब उसको हम देखते हैं। अब जैसे ये पॉइंट टू इंटू टेन है, अभी तक जैसे हमने ये डेसिमल मल्टीप्लिकेशन सीखी तो उसमें हम क्या करते थे, हम कहते थे कि भाई नंबरों को डेसिमल भूल के पहले मल्टीप्लाई करो। तो इस केस में हम टू इंटू टेन करेंगे, इसका आंसर क्या आएगा? ट्वेंटी। अब ट्वेंटी के केस में अब डॉट कहाँ लगना होता था कि डॉट के आगे हमें देखना होता था कि कितने नंबर्स हैं। जैसे इस केस में सिर्फ एक ही नंबर है, यहाँ पे कोई डॉट नहीं है। तो अब जो रिजल्ट आएगा उस केस में डॉट के आगे एक डिजिट रहेगा, तो यहाँ पे क्या है? जीरो, तो एक यहाँ पे डॉट लग जाएगा। तो ये था ट्रेडिशनल मेथड जिसमें हम मल्टीप्लाई करते थे, आंसर आता था और उसके बाद हम डॉट लगाते थे। पर अगर यही मैं सीधा सीधा डॉट लगाऊं, जैसे अभी आपको सिखाया है कि जी डॉट को राइट कदम मूव करना है, तो यहाँ पे कितने जीरो हैं? एक, तो ये एक कदम राइट मूव करेगा। तो अब डॉट कहाँ लग जाएगा? टू के बाद। तो टू के बाद डॉट लगाओ ना लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज टू के आगे कोई नंबर नहीं दिया हुआ है। तो आंसर क्या आएगा? टू। तो ये सम्स इस तरह से आपने करने हैं।
अब अगला सम क्या है? 45.01 point zero one into one thousand. अब इस केस में वन के साथ कितने डॉट्स हैं? कितने जीरोस हैं? तीन। वन टू एंड थ्री तो अब डॉट को कितने कदम मूव करना होगा? तीन कदम। पर यहाँ पे डॉट के आगे कितने डिजिट्स दिए? सिर्फ़ दो। तो अब इन दो को तीन करना हो तो क्या करना पड़ेगा हमें? हम वन के आगे क्या लगाएँगे? ज़ीरो। बिकॉज़ डॉट के बाद आप जितने मर्ज़ी ज़ीरो लगा सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता राइट साइड पे नंबर के। तो अब इसको करिए आप मल्टीप्लाई विद थाउज़ेंड। अब ये डॉट जो है तीन डिजिट आराम से मूव कर जाएगा। तो अब कहाँ पे करेगा? वन, टू, थ्री, इसके बाद जाके डॉट लगेगा। तो ये फिर ऐसे ही आ जाएँगे। और इसके बाद डॉट लगाया नहीं लगाया एक ही बात है, बिकॉज़ यहाँ पे डॉट की अब अहमियत नहीं रह जाती, बिकॉज़ आगे कोई नंबर नहीं है, कोई डिजिट नहीं है। तो ये हमारा फाइनली आंसर आ जाएगा। इसी तरह से मिलता जुलता सम है zero point one into hundred. अब यहाँ पे कितने ज़ीरो? दो। डॉट को मूव कितना करना है? दो डिजिट। तो यहाँ पे एक ही है, तो ये ज़ीरो पॉइंट वन के आगे हम ज़ीरो लिख सकते हैं इंटू हंड्रेड। अब जो डॉट है दो कदम मूव कर जाएगा, तो एक और दो करेगा, तो ये यहाँ पे ऐसे इस तरह से लिखा जाएगा। इसके आगे अब डॉट लिखो या ना लिखो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बिकॉज आगे कोई डिजिट नहीं है। डॉट जो है दो कदम मूव कर गया। हम ये लास्ट एक सम कर लेते हैं, seven point five three eight into hundred. अब यहाँ वन के साथ कितने ज़ीरो हैं? दो। तो डॉट को कितने डिजिट मूव करना पड़ेगा? दो। तो डॉट अब फाइनली कहाँ लगेगा? यहाँ पे एट से पहले। तो आंसर क्या आ जाएगा? सेवन फाइव थ्री। ये फाइव और थ्री डॉट से बच जाएँगे और उसके बाद लगेगा डॉट और एट लास्ट में आ जाएगा। तो अब ये एक्सरसाइज में दो चार सम्स मैंने छोड़े, वो आपके लिए, वो खुद कर लीजिएगा। बाकी आपको कॉन्सेप्ट समझा दिया कि ये ज़ीरो की वजह से डॉट क्यों मूव कर रहा है राइट साइड पे, बिकॉज जब आप एक्चुअल में मल्टीप्लाई करोगे तो वो सेवन फाइव थ्री एट जो ये पॉइंट फाइव इंटू हंड्रेड है, ये क्या जब वैसे मल्टीप्लाई करते तो क्या बनता ये seven five three eight double zero बनता। उसके बाद हमें तीन डिजिट्स चाहिए थे, तो ये एक दो तीन डिजिट यहाँ पे आ जाते, तो फिर फाइनली आंसर भी हमारे को क्या मिलने वाला था, seven five three eight seven point seven five three point eight. और यहाँ पे भी हमारे को जो हमने सिंपल तरीका सीखा है उसके बाद भी सेम आंसर आ रहा है। तो ये सम्स आपने इस तरह से करने हैं। बाकी आपको वीडियोस अच्छी लगी तो लाइक करिएगा। वीडियो के नीचे शेयर का ऑप्शन दिया हुआ है, आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स को। मैं थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ को कवर कर रहा हूँ, DAV स्कूल्स की बुक ही ली है मैंने। और आपको अगर जो भी वीडियोस मेरे को ब्राउन कलर में लिखी दिखेगी वो सब थर्ड क्लास की हैं, रेड कलर में जो लिखा है वो फोर्थ की हैं और पर्पल कलर में जो लिखा मिल रहा है आपको वो फिफ्थ स्टैंडर्ड की हैं। फोर्थ क्लास मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ, सारी उसकी वीडियोस बन चुकी हैं, तो वो आपको मेरे चैनल में आराम से मिल जाएंगी। Thank you very much.